दोस्तो इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि किस तरह से आप अपने Android मोबाइल में PDF फाइल बना सकते हैं और वो भी किसी बिन एप्लिकेशन को डाउनलोड किये बगेर हैं तो दोस्तो वीडियो को लास्ट तक देखें मेरा नाम है संजी और आप देख रहे हैं टे सर्च कर देना है आपको स्मॉल पीडियेफ.com यह देखें आपको यह लिखा हुआ है जो स्मॉल पीडियेफ.com यह सर्च कर देना है यहाँ पर क्रोमो ब्राउजर पर और सबसे पहला वाला जो वेबसाइट है उसी को आपको ओपन कर लेना है ओपन होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा तो आपको नीचे यहाँ पर स्कोल राउन कर लेना है और यहाँ पर यह देखे JPJ2 PDF लिखा हुआ है JPJ2 PDF जहाँ पर मैं अभी क्लिक कर रहा हूँ उस पर आपको क्लिक कर देना है और उस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा और यह कह रहा है कि आप अपना फायल चूज कर लिजे योनीजीज़ फोटो जिस फोटो का आप PDF फाइल बनाना चाहते हैं उस फोटो को सिलेट कर लिए कर लिजे तो मैं यहाँ पर चूज फाइल पर क्लिक करता हूँ जैसे में Choose File पर क्लिक करूँगा तो मेरे सामने मेरे सारे इमेज यहां पर शो होगी तो मैं यहां से कुछ इमेज आप लोगों को दिखाने के लिए सिलेट कर लेता हूँ आप जिस इमेज का भी PDF बनना चाहते हैं वो इमेज सिलेट कर सकते हैं तो मैं यहां सिंपल से आपको दिखाने के लिए इन इमेजों को सिलेट करके दिखा देता हूँ और फिर यहां पर डर्ण के बटन पर क्लिक कर देना है जैसे आप डन के बटन कर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा और आपने जो इमेज सिलेट की है वो यहाँ पर देगे एक एक करके आपको शो करेगी कि कौन सी इमेज जो आपने सिलेट की है यह देखे अभी मैंने साथ से आठ इमेज सिलेट की थी तो यह सारी इमेज यहाँ पर आ चुकी है और जैसे यहां से जबी सभी इमेज जो अमार यह वो शो होने लगेगा तो यहाँ पर नीचे क्रियेट पीडियेफ लिखा हुआ आएगा चहां पर अभी मैं क्लिक कर रहा हूँ क्रियेट पीडियेफ तो आपको यहां पर क्रियेट पीडियेफ पर क्लिक कर देना है यहां पर आप उपर साइज भी यहां पर देखिए यह पर साइज रख सकते हो यह फोटो रहने देना और यहां पर आप बिग मार्जिन या भी स्मॉल मार्जिन वाला भी बना सकते तो मैं स्मॉल मर्जिन पर ही रहने देता हूँ और फिर क्लिक कर देना है आपको यहां पर create PDF ना उपर तो मैं क्लिक कर जाता हूँ create PDF पर तो यह देखिए generating PDF और यह देखिए केवल दो सेकंड में हमारा जो PDF फाइल है वो तयार हो चुका है इतना जल्दी तो दोस्तो एपलिकेशन से अगर आप करेंगे तो भी नहीं होगा जितना जल्दी यहां पर हो जाता है तो फिर आपको यहां पर download फाइल पर क्लिक कर लेना है जैसे वहां पर आप क्लिक करेंगे तो आपका जो PDF है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा यह देखें यह आपर नीचे फिर software से करेंगे तो आपके कम से कम 10 मिनिट तो लगेगे ही लेकिन यहाँ पर केवल 2 सेकंड में मैंने create PDF पर click किया और 2 सेकंड में ही PDF जो है वो तयार हो गया तो उमीद दरता हूँ दोस्तो वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगे अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजे और चैनल को सस्क्राइब कर लिजे क्योंकि ऐसा ही इंटरस्टिंग वीडियो में मेरी चैनल पर अपलोड करता रहता हूँ मिलते है किसी अगली वीडियो में तब तक लिए जय हिन जय भारत